जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपको बहुत आभार है। दोस्तों, आप जो प्यार सपोर्ट आपके अपने चैनल को प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। क्या बुरे कर्मों का अच्छा फल मिल सकता है? कई बार ये कमेंट्स मुझे कमेंट्स बॉक्स में मिलता है कि बुरे कर्मों का भी हमें अच्छा फल मिल सकता है, पर कैसे, अगर उसका तरीका क्या है? और ये मैं बात विपरीत धारा की बात मैं क्यों कह रहा हूँ, आखिर क्या बात है? तो आज इस पूरे वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। और ये जो वीडियो बनाने का मेरा जो मकसद है सिर्फ इतना सा है कि आपको सही जानकारी मिले, ताकि अगर कोई सिचुएशन में फंस जाए तो उससे वो आसानी से बाहर निकल पाए। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन है मेरा कि अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें, और अगर अपनी कुंडली का एनालिसिस हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, बुरे कर्मों का अच्छा फल मिल सकता है, पर उसके लिए कुछ बातें हैं जो आपको फॉलो करना चाहिए। सबसे पहली और बात, मुख्य बात होती है कि जब भी हमारे से कोई बुरा कर्म हो जाए तो उसको पुनः दोहराए नहीं। जब हमें पता है कि हमने ये गलत कार्य किया है तो उसे दोहराए नहीं। फिर दूसरी बात यहाँ से शुरू होती है पश्चाताप और प्रायश्चित। किसी भी बुरे कर्म का अगर आप अच्छा फल चाहते हैं तो पश्चाताप और प्रायश्चित ही एकमात्र मार्ग है जिससे कि हम उस कर्म को बदल तो नहीं सकते हैं, पर उस कर्म के बदले का जो भी पश्चाताप है वो हम जरूर भुगत सकते हैं। तीसरी और मुख्य बात होती है कि माफ़ी मांगना। माफ़ी मांगना, हमसे गलती हो गई है ठीक है, पर अगर हम माफ़ी मांगते हैं तो ज़रूर ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है हमारे सब कुछ चीज़ों पर। हमारी जो की गई गलती हम उसे नहीं बदल सकते हैं, कोई नहीं बदल सकता, पर माफ़ी से हम बहुत सारी चीज़ों को सही कर सकते हैं। इसलिए जब भी कोई हमसे बुरा कर्म हो जाए जाने अनजाने में, जो क्षमा योग्य नहीं भी हो, लेकिन हमें माफ़ी मांगना ज़रूर चाहिए और उस चीज़ का पश्चाताप करना चाहिए। और माफ़ी ऐसे नहीं कि हाथ से माफ़ी मांग रहे हैं, माफ़ी पूरे दिल से माफ़ी मांगे। अगर आपको वाकई में पश्चाताप है और आप उस चीज़ की माफ़ी मांगेंगे, ईश्वर ज़रूर आप पर कृपा करेगा। तीसरी और मुख्य बात होती है गुरु का जप, गुरु मंत्र का जप। हम बहुत पाप करते हैं, जाने अनजाने में कई पाप हो जाते हैं, तो उन पापों के बदले में हम कुछ अच्छे कर्म करें, लोगों के चेहरे पर हंसी लाए, खुशी लाए, गरीबों को भोजन कराए, जो भी हमसे अच्छा काम हो पाए इस प्रकृति के संरक्षण के लिए, क्योंकि ये जो प्रकृति बनाई है वो ईश्वर ने बनाई है और इसके संरक्षण के लिए जो भी हम अच्छे अच्छे काम कर पाएँ वही काम हमें सकारात्मक वे में ले जा सकते हैं। इसलिए जितना हो सके उतने अच्छे काम करना, सकारात्मक काम करना और लोगों की मदद करना। इससे हमें जो भी हमारे जीवन में गलत काम हमने किए हैं, नेगेटिव काम किए हैं, उनको ईश्वर दया करके हमें माफ़ कर दे और हमारे जो कर्म हैं उनके हमें अच्छे फल दे दे। तो ये बहुत बड़ी बात मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना और ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट्स बॉक्स में बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।